अब देखते हैं बेटा Geometric Sequence, ये भी बहुत सिंपल है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम अपने कुछ ऑब्जर्वेशंस लिखेंगे, then हम उसकी जर्नल टर्म निकालने की कोशिश करेंगे। तो बेटा ए वन क्या है, ए वन है टू, ए टू क्या है सिक्स। और डेफिनेशन पढ़ने का भी तब फायदा जब हम एक ऑब्जर्वेशन देख लें, तब आपको अच्छे से समझ में आएंगी। ए थ्री हमारे पास क्या है, ए थ्री एटीन, ठीक, और ए फोर हमारे पास है यहाँ पे फिफ्टी फोर। यहाँ पे मैं कुछ ऑब्जर्वेशन लिखता हूँ। ए टू डिवाइडेड बाय अगर मैं ए वन करूँ, सर ऐसा क्यों कर रहे हो बेटा, थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। सिक्स बाय टू, तो हमारे पास यहाँ पे क्या है, थ्री आया, ठीक। और A three divided by A two हमारे पास क्या आएगा, एटीन डिवाइडेड बाय सिक्स, तो हमारे पास क्या आया, थ्री आया। वैसे ही अगर मैं करूँ यहाँ पे A four divided by A three, तो हमारे पास क्या आएगा, फिफ्टी फोर डिवाइडेड बाय एटीन, यहाँ पे भी क्या है, थ्री आया। ओहो सर कुछ कुछ समझ में आ रहा है, यहाँ पे भी कुछ सेम निकल रहा है। हमने एपी में क्या पढ़ा था, एपी में पढ़ा था दो कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स के बीच का जो डिफरेंस होता है वो हमेशा सेम होना चाहिए। और जीपी में क्या होता है, जीपी में दो कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स के बीच का जो रेशो होता है वो सेम होना चाहिए। तो ये बेटा दोनों में डिफरेंस है। सर थोड़ा सा और अच्छे से समझाओ बेटा, बिल्कुल अच्छे से समझाएंगे। तो बेसिकली हमारे पास ये क्या निकला, ये निकला common ratio, common ratio two consecutive terms के बीच का एक कॉमन रेशो। इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, सबसे पहले कहते हैं कॉमन रेशो, इसको हम बोलेंगे common ratio which is represented by R, which is represented by R. Clear? ये क्या है, कॉमन रेशो। अगर आपको, अगर आप देखो इन दोनों टर्म्स में सिक्स डिवाइडेड बाय टू करोगे तो आपके पास थ्री आ रहा है, तो दोनों की ये कॉमन टू कॉन्सेक्यूटिव टर्म्स की कॉमन रेशो क्या आ गई, थ्री आ गई। सिक्सटीन डिवाइडेड बाय सिक्स करोगे तो क्या आ गया, थ्री आ गया। फिफ्टी फोर डिवाइडेड बाय एटीन करोगे थ्री आएगा। One sixty two divided by fifty four करोगे थ्री आएगा। तो टू कॉन्सेक्यूटिव टर्म्स की यहाँ पे जो रेशो है वो बिल्कुल सेम है, तो उसको हम बोलेंगे Geometric Sequence. समझ में आया यहाँ तक? हाँ जी सर बिल्कुल अच्छे से समझ में आया। तो यहाँ बेटा मैं कुछ ऑब्जर्वेशंस लिखूंगा और उस ऑब्जर्वेशन से फिर हमें क्या करना है सर, उस ऑब्जर्वेशन से आप हमें जनरल टर्म निकालना सिखाओगे बेटा, बिल्कुल। तो यहाँ पे ऑब्जर्वेशन कैसे, सबसे पहले हम देखते हैं अगर आपको ए टू निकालना है, ए टू निकालना है तो कैसे निकालेंगे। अब ये देखो आपको ए टू तक पहुंचना है, ए टू तक पहुंचना है। अगर मैं यहाँ पे ए वन के साथ, ए वन के साथ कुछ मल्टीप्लाई कर दूं, मल्टीप्लाई क्या, अगर मैं यहाँ पे टू कर दूं और जो कॉमन रेशो क्या आ रही थी थ्री आ रही थी, अगर कॉमन रेशो से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या मैं सिक्स तक पहुंच जाऊंगा? हाँ जी सर बिल्कुल। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ ए वन मल्टीप्लाई are, हाँ जी सर बिल्कुल लिख सकते हैं। मेरे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू मल्टीप्लाई थ्री करोगे तो आपके पास यहाँ पे आ गया सिक्स। अगर मैं आपसे पूछूं ए थ्री निकालना है, ए थ्री निकालना है तो कैसे निकालोगे सर? हम यहाँ पे ए वन और मल्टीप्लाई, जरा एक बार देखते हैं। अगर आपको यहाँ तक पहुँचना है, अब आपको यहाँ पे थर्ड टर्म तक पहुंचना है, ठीक है। तो सिक्स तक आ गया आप, टू मल्टीप्लाई थ्री और मल्टीप्लाई थ्री अगेन कर दो यहाँ पे तो आपके पास एटीन आ जाएगा। हाँ जी सर, छः और छः तीन अट्ठारह, एटीन आ गया। इसका मतलब ये हुआ जो मेरे पास जो आर है, आर यहाँ पे कितनी बार आ गया, अगर आप यहाँ पे आर देखो तो आर एक और दो, कॉमन डिफरेंस दो बार आया, तो मैं यहाँ पे आर का स्क्वायर लगा सकता हूँ। क्या हो जाएगा, थ्री थ्री जे नाइन हो जाएगा। हाँ जी सर बिल्कुल थ्री थ्री जे नाइन हो जाएगा। तो एक बार देखो सर थोड़ा थोड़ा कंफ्यूजन हो रही है बेटा, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी। तो कॉमन डिफरेंस का मैंने स्क्वायर लगा दिया, तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ गया, एटीन आ गया। अब आप देखो ए फोर, जल्दी से बेटा ए फोर भी देखो, अब आपको क्लियर हो जाएगा धीरे धीरे जैसे हम आगे चलेंगे। अब ए वन, अब मुझे आप एक चीज़ बताओ, अगर आपको फिफ्टी फोर तक पहुंचना है, ठीक है, तो कैसे पहुंचोगे? अब मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई थ्री और कर दूं, ठीक है ना, मल्टीप्लाई थ्री और कर दूं, टू मल्टीप्लाई थ्री मल्टी एटीन तक पहुंच गए। अब एटीन मल्टीप्लाई थ्री कर दूं तो आप फिफ्टी फोर पहुंच जाओगे। हाँ जी सर बिल्कुल पहुंच जाएंगे। तो आर कितनी बार आ गया, एक दो तीन बार यहाँ पे आर आ गया। तो बेटा मैं यहाँ पे आर तीन बार आ गया तो आर की पावर थ्री हम लिख सकते हैं। हाँ जी सर बिल्कुल लिख सकते हैं। हाँ जी सर, अब थोड़ा थोड़ा हमें यहाँ पे समझ में आ रहा है कि आप कर क्या रहे हो। अब आर क्या था हमारे पास, थ्री था, ठीक है, थ्री की पावर थ्री यहाँ पे हो गई, तो हमारे पास क्या आ गया यहाँ पे, फिफ्टी फोर आ गया। यहां तक क्लियर हुआ, समझ में आया? एक ऑब्जर्वेशन हमने क्या देखी, अब यहां से कुछ एक ऑब्जर्वेशन हम देखते हैं अपनी। <clears throat> अगर मैं यहाँ पे इसकी पावर वन लगा दूं तो आपको ये देखना है कि यहाँ पे जब हमारे पास टू था तो यहाँ पे कॉमन रेशो की जो पावर थी वो वन थी। जब यहाँ मेरे पास थ्री आया तब यहाँ पे ये टू आया, ठीक। जब यहाँ पे फोर आया तो बेटा यहाँ पे क्या आया, हमारे पास थ्री आया। तो यहाँ से हम क्या एक जर्नल ऑब्जर्वेशन हमने यहाँ पे देखी, तो जर्नल टर्म हम लिख सकते हैं इस ऑब्जर्वेशन से। सर बड़े प्यार से लिख लेंगे, बहुत सिंपल, वेरी वेरी सिंपल, ठीक। आप देखो यहाँ पे जर्नल टर्म की हम बात करें, जनरल टर्म की अगर हम बात करें तो क्या आएगा, अगर हमारे पास यहाँ पे हमें कोई भी nth term निकालनी है, ठीक, तो A one A one multiply R, और आर क्या है, आर क्या है, जो हमारा एन होगा उससे एक कम आर की पावर होगी। अगर एन हमारा थ्री है तो आर की पावर टू है, एन अगर हमारा फोर है तो आर की पावर क्या है, थ्री है, तो उससे एक कम। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कि मेरे पास फार्मूला क्या है, आर की पावर एन माइनस वन। तो ये क्या होगी बेटा, इसकी जनरल टर्म होगी, ठीक है, ये इसकी जनरल टर्म होगी। अगर आपको टेंथ टर्म, ठीक है, इसकी फिफ्टीथ टर्म निकालनी है, यहाँ पे आप पुट करो, ठीक है, जीपी की आपकी वो फिफ्टीथ टर्म इजीली निकल जाएगी। तो बेटा ये क्या है, ये है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो इसको आपको क्या करना है, समझ लिया, अब आपको इसको याद कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जीपी की भी जनरल टर्म निकालनी सीखी पूरी ऑब्जर्वेशन के साथ। बेटा रट्टा कुछ भी नहीं लगाना है, नोट करो उसको, फिर चलते हैं आगे।